Hi everyone, this is Pawan Sharma. कैसे हैं आप? कल के एनालिसिस के लिए थोड़ा सा पास्ट में जाके देखते हैं। देखिए कल क्या हुआ था, कल मार्केट ने गैप अप ओपन किया था। गैप अप ओपन के पीछे का रीजन, यूएस में इन्फ्लेशन का डेटा एक्सपेक्टेशन से कम आया था, जिसकी वजह से ये माना जा रहा था दैट अब फेड अपने रेट्स बढ़ाना बंद कर देगा, तो यूएस मार्केट में जंप आया और यूएस मार्केट एक मेजर मार्केट है, तो बाकी जो है ग्लोबल मार्केट अगर पॉजिटिव रहेगी तो बाकी मार्केट में जंप आता है। आज क्या हुआ, आज यूके का इन्फ्लेशन का डेटा एक्सपेक्टेशन से कम आया, तो वो भी एक इंपैक्ट हमें देखने को मिला। तो यहां पर क्या हुआ था, ओपन करने के बाद में ऑफ कोर्स ये तो जनरली होता ही है कि अगर बहुत ज्यादा गैप अप हो तो कुछ टाइम के लिए आपको डेफिनेटली थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा। उसके बाद में एक कंप्लीट राउंडिंग बॉटम बनाया और क्लोजिंग किया इसी के आसपास। तो ये जो लाइन है, जो हमारे ये राउंडिंग बॉटम, राउंडिंग बॉटम का हमारे पास में जो नेक लाइन है, ये हमारा इमीडिएट सपोर्ट बन गया। ठीक है, तो ये हो गया एक पार्ट कि कभी भी आपको लगे that market एक पर्टिकुलर पैटर्न बना रहा है, तो वो आपके लिए आने वाले दिनों का एक अच्छा सा हिंट मिल जाता है दैट ये या तो हमारा सपोर्ट बनेगा या रेसिस्टेंस बनेगा, यहाँ से ब्रेकआउट मिल सकता है या यहाँ पर मार्केट अपने आप को होल्ड कर सकता है। उसके बाद में मार्केट ऑलरेडी इतना बड़ा गैप अप ले चुका था कंसोलिडेशन के बाद में। अब यहां पर हमने एक्सपेक्ट किया था दो चीजें, पहला तो ये कि अगर फ्लैट ओपन करेगा तो मार्केट में डेफिनेटली बाय आएगा, और अगर गैप अप हुआ, अच्छा खासा गैप अप, मतलब 80-90 पॉइंट का अगर गैप अप हुआ तो आपको इमीडिएटली, मैंने ये भी कहा था कि बिना हेजिटेट किए चाहे तो आप अपना प्रॉफिट बुकिंग या पुट बाय कर सकते हैं। तो बात तो एक ही हुआ ना कि यहां से बाई बना तो भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकता था, और अगर गैप अप हुआ तो डेफिनेटली बनेगा। अब ये जो लाइन है ये मैंने क्यों प्लॉट किया पहले ये भी समझिएगा। अब ये हमारे लिए अगला पॉइंट बनेगा, जैसे हमने ये बनाया नीचे की तरह, इस तरह से ये बनेगा। अब ये क्या है, ये है आपका, ये देखिएगा अक्टूबर इलेवेंथ को और अक्टूबर सेवनटीन्थ को, और I think ये एटीन्थ को भी रहा था, और इलेवन ट्वेल्व को ये मार्केट ने हाई बनाया था। और देखिए दो दिन से लेके यहीं से एक अच्छा सा फॉल हमें देखने को मिला। और अगर थोड़ा सा और पीछे जाएंगे तो यही लेवल देखिए आपको यहां भी काम आएगा, और ये था ट्वेंटी ऑफ सितंबर को, और यही लेवल आपके लिए एट्थ ऑफ सितंबर भी आ, उसी लेवल के आसपास ट्रेड किया था। तो अगर इतनी बार एक मार्केट ने, एक पर्टिकुलर स्टॉक ने, इंडेक्स ने अपने एक पर्टिकुलर लेवल को as a support, as a resistance बनाया, तो आज क्यों नहीं? और अगर उससे पहले काफी बड़ी मूवमेंट हो चुकी है तो डेफिनेटली उन्हीं लेवल्स के आसपास आके आपका वहां से एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। हालांकि हमने जो टेलीग्राम पे हम डिस्कस कर रहे थे हमारे पास सपोर्ट बन रहा है और सारे के सारे अच्छे डेटा पॉइंट्स बन रहे हैं, तो आज पुट बाय मत कीजिएगा, सिर्फ कॉल बाय करेंगे। और उसके अगर जो भी आपने कॉल बाय किया था उसको हमने 800 के ऊपर जाकर ही अपना प्रॉफिट बुक किया था। तो ये हो गया ओवरऑल एक आउटलुक जो आपको कभी भी आज कल 10 साल बाद, 5 साल बाद मार्केट अपने फंडामेंटल चेंज नहीं करेगी। आप चाहे टेक्निकल्स में कुछ भी बात करें, चाहे आप अपने कोई भी इंडिकेटर यूज करें, बट ये बेसिक है मार्केट का, तो ये ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा। तो अब यही चीज जैसे कल हमने डिस्कस किया था आज के लिए, तो अब दोनों दिन को मिला के, क्योंकि अब दोनों दिन कनेक्टिंग है, अगर बहुत ज्यादा मेजर गैप अप होता, देखिए ये सारे दिन कनेक्टिंग थे, ये सब दिन कनेक्टिंग थे, लेकिन अब ये इससे कनेक्ट नहीं कर पा रहा है क्योंकि इसने काफी बड़ी मूवमेंट ले ली है, और या मैं कहूंगा काफी बड़ा गैप अप के साथ में, तो अब इनकी इतनी रेलेवेंस नहीं है। लेकिन अब ये जो 2-3 दिन हमारे पास है, इनकी रेलेवेंस हमारे लिए अब शुरू हो गई है। तो इसी के बेस पे कल हमारा मार्केट मूवमेंट बनेगा। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहला काम तो यार अभी जाके सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक करने में कंजूसी मत कीजिएगा। लाइक कम हो रहे हैं तो थोड़ा सा एक बार लाइक पे जरूर बटन प्रेस कीजिएगा, तभी वीडियो में आगे बढ़ेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल हैं हमारे डीमैट अकाउंट्स के थ्रू, आप जो है लिंक्स के थ्रू अपने डीमैट अकाउंट्स ओपन कर सकते हैं। कुछ कोर्सेज के लिंक है तो उनको आप यूज कर सकते हैं जो आपको, और टेलीग्राम का लिंक जो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि हमारे पास क्या अपॉर्चुनिटी है। अब इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे ये दिखाना चाहूँगा कि आप अगर इसको थोड़ा सा वेट करें तो ये आपके लिए, सॉरी ये वाला, तो इसको एक सेकंड दीजिएगा, थोड़ा सा आजकल रिफ्रेश होने में टाइम ले रहा है, I don't know why. देखिए ये थर्टी मिनट का टाइम फ्रेम है। एक पहले तो एक काम करेंगे, एक लाइन हम ड्रॉ करेंगे ऐसे, ठीक है। ये देखिए, अब नोटिस करें इस लाइन को, ये लाइन हमने जितने भी लोज उनको कनेक्ट किया है। अब इसमें क्या हुआ लाइन को, ये जो हमारा ये वाला पार्ट देख रहे हैं वाला, ये पार्ट यहां पर ये जो है उसी पे हाई बनाया है और वहीं से थोड़ा सा रुक गया है। इसके बाद एक लाइन हम यहां ड्रॉ करेंगे जो आज के हमने थोड़ी देर के लिए जहां पे मार्केट ने एक से डेढ़ घंटा कंसोलिडेट किया था उस लेवल पे, और एक लाइन हम यहां ड्रॉ करेंगे जो हमारे कल के लेवल पे, जहां पे एक डेढ़ घंटा कल भी हमारे लिए होल्ड किया था। आज का लो बना था वो भी आप यूज कर सकते हैं, बट हम क्या करेंगे इसी के आसपास करते हैं, और ये हमारे पास में समथिंग लाइक दैट, ठीक है। अब इन लेवल्स को हम मार्क कर लेते हैं। हमारे पास जो लेवल्स हैं वो हैं 19780 का और 800 तक, ऊपर की तरफ 19720 से लेके 700 का। तो ये दो लेवल हैं जो हमारे लिए कल का पूरा पूरा ट्रेड लेकर आ रहे हैं। अब देखें तो इसके ऑलमोस्ट बीच में है मार्केट। अब आप यहां से इसको बाय कर सकते हैं, यहां से इसको सेल कर सकते हैं, मतलब यहां पर आपका कॉल बाय बनेगा इस लेवल के ऊपर जाने के बाद में। और मैं देखिए ये वाला पार्ट में आपको एक अच्छा सा एग्जांपल आज बन रहा है। मार्केट ने इस लेवल के ऊपर क्लोज किया, तो ये जो सेकंड कैंडल है अब इसने बना, इसके नीचे आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा। और यहाँ देखिए ये स्टॉप लॉस फिर आपका यहाँ जाकर हिट हुआ। ऑफकोर्स आप यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं जो हमने किया, लेकिन यही कहते हैं हम कि अगर मार्केट एक लेवल के ऊपर जाके क्लोज कर लेता है तो उसका जो भी लो बनेगा, अब ये हो सकता था इसका लो यहां तक बने, तो अगर इसका लो यहां तक बनता तो हमारा स्टॉप लॉस यहां बन जाता। तो आप अपना स्टॉप लॉस जैसे इस लाइन को ब्रेक करता है कैंडल, जो भी लो बनाएगा वो आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा। इसी तरह से उल्टा कीजिएगा कि जो भी यहाँ पर नीचे करके जो भी हाई बनाएगा वहाँ पर आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा। तो ये हो गया जब हम मार्केट इस रेंज के बीच में ओपन करेगा। अब इसी रेंज को अगर मान लीजिए आप नहीं ओपन करता है, दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है दैट मार्केट या तो गैप अप ओपन करेगा या गैप डाउन ओपन करेगा। याद रखिएगा मार्केट ऑलरेडी काफी राइज कर चुका है, तो छोटे-छोटे प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेंगे। उस स्टेज में क्या हो सकता है कि मार्केट अगर गैप अप ओपन करे तो हल्का सा यहाँ पर एक सपोर्ट लेगा, सपोर्ट लेकर वापस भागना शुरू करे तो भी यहाँ पर आपका कॉल बाय बनेगा। हो सकता है आपको अपना टारगेट यहाँ पर फिक्स करना पड़े बिकॉज यही उसका लास्ट रेसिस्टेंस है। इसके ऊपर तो फिर आपके लिए फिर ट्वेंटी थाउजेंड ओपन हो जाएगा। और अगर गैप डाउन ओपन करेगा तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको मैं कहूंगा एक बार पुश करने को मिल सकता है। देखिए मार्केट एक बार नीचे गिरेगी, गिरते ही जो शॉर्ट्स बने हैं या जो आज मैंने पुट बाय किया है तो डेफिनेटली मैं सोचूंगा कि अरे यार सौ पॉइंट मिल गए, सौ पॉइंट में अपना पुट निकल जाऊंगा। तो उससे क्या होगा, मार्केट एक बार पुश करती है तो पहले पांच दस मिनट में अगर रुके कि नहीं मार्केट नहीं रुक रही और वापस भागना शुरू करे तो आपको यहीं पर डेफिनेटली एक अच्छे से मूवमेंट मिलेगी। तो इस बेस पे आप यहां से अपना सेल भी कर पाएंगे। तो ये रहेगा Nifty के लिए। बात करते हैं Banknifty के बारे में। Banknifty में भी यही हुआ था। देखिए ये जोन हमने बनाया था, इसके ऊपर ही जाने के बाद में एक अच्छा सा राइज किया और देख एग्जैक्टली अगर देखेंगे तो पुराने लेवल्स को ही टच करके एक स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट बुकिंग आया। ये लाइन हमने पहले ड्रॉ किया था जो एज अ सपोर्ट की तरह काम करता रहा था, तो आइडली तो यही लाइन हमारे लिए एज अ सेल लेकर आएगा। तो इसको ब्रेक करता है, ये निकल के आएगा समय क्लोज टू फोर्टी फोर वन हंड्रेड। तो अगर ये लाइन ब्रेक हो जाती है फोर्टी फोर वन हंड्रेड का ये लाइन ब्रेक हो जाता है तो आपको एक अच्छा खासा यहां से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा, तो आप अपना पुट बाय कर पाएंगे। इस जोन में चला जाएगा तो ये जोन थोड़ा सा खतरनाक हो जाता है। रीजन बीइंग इस जोन में जब तक स्टॉक रहेगा तो पहले भी अगर कंसोलिडेट किया ना तो आगे भी एक, ये माना जाता है कि इसी रेंज में कंसोलिडेट करेगा। तो इस रेंज में अगर कंसोलिडेट किया तो आप चुप रहिएगा, हालांकि यहां से बाय बन सकता है, लेकिन अगर थोड़ा सा और पेशेंस रखेंगे तो आई वुड से फोर्टी फोर टू हंड्रेड के ब्रेक होने के बाद ही आपका कॉल बाय बनेगा। तो आप क्या करेंगे, इस ट्रेंड लाइन को, इस ट्रेंड लाइन को अगर आप तो थोड़ा सा मैं वो करूंगा, देखिए कुछ ऐसे बना रखा है हमने सेकंड ऑफ नवंबर से आ, ये ट्रेंड लाइन हमने प्लॉट किया था, तब से ये चला रहा है। इस लाइन के ब्रेक होने के बाद में आपका पुट बाय बनेगा और जो कल जोन बनाया था उस जोन को अवॉइड करें, ठीक है, और चाहे तो फोर्टी फोर टू हंड्रेड को ब्रेक होने के बाद, क्योंकि यही उसका एक ब्रेकआउट है, तो आप अपना कॉल बाय कर सकते हैं Banknifty के अंदर। बात करते हैं फाइनेंशियल Nifty के बारे में। फाइनेंशियल Nifty में भी एक हमने जो ट्रेंड लाइन प्लॉट किया था कुछ दिन पहले, तब से इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर फाइनेंशियल Nifty ट्रेड कर रहा है। अब देखिएगा जो फॉल आया था उसी एग्जैक्टली ट्रेंड लाइन पे टच किया और वहीं से बाउंस बैक किया। बाउंस बैक करने के बाद में just like our Banknifty, यहां भी छोटा सा आपका नो ट्रेडिंग जोन बनेगा। छोटा सा ही क्यों? क्योंकि यहीं पर पूरा दिन कल जो है फाइनेंशियल Nifty में भी उसी रेंज में ट्रेड किया था। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं सेवन फिफ्टी के ऊपर, अभी क्लोजिंग है सेवन ट्वेंटी तो यहाँ पर देख रहे हैं आप सेवन फिफ्टी तो nineteen seven fifty nineteen seven fifty के ऊपर यहाँ पर आपका कॉल बाय बनेगा, क्योंकि इसी जोन को ब्रेक करके फिर अगला टारगेट तो आपका 830 तक जा सकता है 840 तक। और जो नीचे लाइन है, यहाँ पर हम इसको ऐसे नहीं मार्क कर सकते, क्योंकि ये लाइन समय क्लोज टू 19 700 से लेके 720 तक जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे ऊपर जाएगा तो इसी रेंज में आपका पुट बाय बनता है फाइनेंशियल Nifty के अंदर। यहाँ पर हम एक्सपेक्ट ज्यादा नहीं करेंगे, क्योंकि ज्यादा गैप डाउन गैप अप जो होता है वो Banknifty में और Nifty के अंदर होता है। यहाँ पे अगर गैप अप बहुत ज्यादा भी होगा तो इसी जोन के अंदर होगा, तो इस जोन के ऊपर तो आपका ये बनेगा, और अगर नीचे होगा तो उसकी हिट करने के बाद में आपका सेल भी बनेगा इन फाइनेंशियल Nifty. जिन चार्ट्स को हमने कल एनालाइज किया था वो ऑलमोस्ट रेंज बाउंड रहे। यहाँ पर ऐसा लग रहा है केनरा बैंक में कुछ मूवमेंट आने वाली है। देखिए दो तीन दिन से रेंज बाउंड है, तो अगर ये नीचे की तरफ ब्रेक करेगा तो कल भी इस ट्रेड को ले सकते हैं। गुजरात गैस में भी ओपन करने के बाद में देखिए पहले हाफ एन आवर में ही पूरी पूरी बड़ी मूवमेंट हो चुकी, उसके बाद कोई खास मूवमेंट नहीं मिली। जब भी आपको इतना बड़ा कैंडल मिले ना, इग्नोर कीजिएगा, बिकॉज ये कैंडल पूरा दिन आपका खा जाएगा। इसमें जबरदस्ती ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे तो मैक्सिमम टाइम लॉस ही होगा। बात करते हैं एक्सिस बैंक में। एक्सिस बैंक देखिए ये जो लाइन अभी हम बार बार डिस्कस करें ट्रेंड लाइन, ये कुछ ऐसे काम करता है। देखिए यहाँ पर इसने इसको ब्रेक किया, इमीडिएटली उसको रिकवर करने की कोशिश करी, क्योंकि ये अक्सर ऐसा देखा जाएगा, और उसके बाद में जो फॉल आया तो आप इसी तरह की मूवमेंट्स को फाइंड कीजिएगा, तभी अच्छे ट्रेड मिलेंगे। और यहाँ पे एक अच्छा सा तो एक यही स्टॉक था जो आज हमारा चला। उसके अलावा हमारे पास में the last one was Coromandel. तो ये देखिएगा पहली बड़ी कैंडल, उस बड़ी कैंडल के होने के बाद में कोई खास मूवमेंट हमें पूरा दिन देखने को नहीं मिली। चलिए अब कल के बारे में बात करते हैं। कल हमारे पास पहला ट्रेड है एल आई सी हाउसिंग फाइनेंस। काफी लंबे टाइम से गिर रहा था, देखिए लगातार गिर रहा था। उसके बाद में इसने क्या किया है, एक मूवमेंट लेके एक ब्रेकआउट किया है, और यहां पर देखिएगा यही लाइन पे इसने पहले भी रेसिस्टेंस फेस किया, यहां भी ऐसे, और देखिए इधर से और वापस आ गया, और दो बार ऑलरेडी टच कर चुका है। तो अगर ये लाइन ब्रेक करती है तो यहीं से आपका एक अच्छा सेल बनेगा, और ये लाइन निकल के आ रही है 460 के अराउंड, और कोई भी मूवमेंट आती है तो 464 देख रहे हैं छोटा सा ये जोन बनाया लास्ट में, तो 464 के ऊपर ही आपका एक छोटा सा बाय बनता नजर आ रहा है एल आई सी हाउसिंग फाइनेंस के अंदर। उसके बाद हमारे पास आईजीएल में है। आईजीएल में वैसे तो धीरे धीरे आईजीएल को खतरा बढ़ता जा रहा है। दिल्ली गवर्नमेंट ने जब से कहा है कि 2030 तक सारे इलेक्ट्रिक टैक्सीज हो जानी चाहिए, तो आईजीएल को देखिए इतना बुरा झटका लगा है, क्योंकि आईजीएल का 80% बिजनेस दिल्ली एनसीआर से सीएनजी बिजनेस से ही आता है। तो इसमें हम नोटिस करेंगे तो ये तब से थोड़ा सा रिकवर करने की कोशिश कर रहा है, थोड़ा प्रेशर में है। आप क्या करेंगे, एक लाइन पहले तो ऐसे प्लॉट करेंगे और नीचे से एक काम करेंगे, एक लाइन ऐसे प्लॉट करेंगे, सॉरी माय मिस्टेक, ये वाला लेते हैं, और ये बन जाएगा आपका एक काइंड ऑफ ब्रेकआउट ट्रायंगल। अब इसको नीचे ब्रेक करेगा तो आपका सेल बनेगा और ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा तो आपका बाय बनता है आईजीएल के अंदर। फिर हमारे पास एसबीआई कार्ड में है। एसबीआई कार्ड ने क्या किया है, राइज किया। राइज करने के बाद में इसने एक छोटा सा जोन बनाया है यहां पर।
ये एक kind of continuation breakout pattern माना जाता है। तो यहाँ पे अगर ये आपका एसबीआई कार्ड ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो एक कंटिन्यूएशन डेफिनेटली रहेगा। ये भी पॉसिबल हो सकता है कि यहाँ पर आपका पूरा दिन रेंज बाउंड रहे, तो इस जोन में ट्रेड मत कीजिएगा। और अगर नीचे की तरफ भागना शुरू करे, यहाँ से इसको नीचे की तरफ ब्रेक करेगा तो ही आपका सेल बनेगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। इस टाइप का एक रेक्टेंगल पैटर्न बना के रखिएगा, बाद में पांच मिनट में भी आपको सेम ही नजर आएगा, तो अच्छे आपको लेवल्स मिलेंगे। उसके बाद हमारे पास में है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स में क्या हो रहा है, यहाँ भी सेम सिचुएशन है। देखिए बड़ी सी राइज और उसके बाद में a kind of I would say rectangle pattern. देखिए रेक्टेंगल में वही चीज मैं जो अभी बात कर रहे थे, ऊपर की तरफ भागता है तो ये आपका, क्योंकि नीचे आ चुका है ना, तो नीचे आपका सेल ज्यादा बन रहा है, तो नीचे की तरफ ब्रेकआउट सेल, ऊपर की तरफ ब्रेकआउट ब्रेकआउट आपका बाय बनेगा टाटा मोटर्स के अंदर। और ये जो आपके मार्किंग्स हैं रेक्टेंगल और ये ट्रायंगल पैटर्न लगा के रखिएगा, ताकि बार बार आपको जो प्राइस देखने की जरूरत ना पड़े। जब इनको ब्रेक कर दे अल्टीमेटली कोई प्राइस देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको पता चल गया कि आपका एंट्री मिल गई। तो ये रहेगी कल के लिए। और, और हमें जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब करना भूलेंगे। मिलेंगे अगली वीडियो में। Until then take care guys, have a nice day, bye bye.